अस्सलामुअलैकुम, आप सब लोगों को sabra home remedies में खुश आमदीद। आज मैं आपको बताऊंगी खाने के अलावा नमक के चंद हैरत अंगेज कमालात। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। नमक दुनिया भर में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली चीज़ है, मगर क्या आपको मालूम है कि खाने में शामिल करने से हटकर भी इसे मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल करके ज़िंदगी को आसान बनाया जा सकता है। नमक के चंद हैरानकुन तरीके ये हैं। अगर मच्छर के काटने से जलन हो रही है तो अपनी उंगली की पोरों को पानी से नम करें और नमक में डिबो दें। अब इस मिक्सचर को मुतासिरा हिस्से पर रगड़ें, आपको सुकून महसूस होएगा। अगर तांबे के बर्तनों की चमक बहाल करना चाहती हैं तो नमक को सिरके और आटे में मिक्स करें या इसे नींबू के अरक में शामिल करके बर्तनों पर रगड़ें। अगर फ्राई पैन में किसी चीज को तलने से पहले कुछ मिकदार में नमक को छिड़क दें, इससे गरम तेल की छींटें फ्राई पैन से बाहर उछलेंगी नहीं। अगर जूतों में बदबू पैदा हो गई है तो इसे दूर करने के लिए कपड़े में नमक भरकर लपेट लें और कुछ घंटों के लिए छोड़ दें। आप महसूस करेंगे बू गायब होएगी। चोटियों से निजात के लिए नमक और पानी को बोतल में मिलाएं। इस सोल्यूशन को हर उस जगह छिड़क दें जहां चोटियों की भरपार हो, फिर आप कमाल देखना। अगर लहसुन और प्याज काटने पर हाथों में बू बस जाए तो अपने हाथों को गीला करें और नमक की कुछ मिकदार को किसी स्पॉट जगह पर छिड़क कर अपने हाथ इससे रगड़ें और फिर धो लें। अगर इस्त्री के नीचे कोई कपड़ा जलकर चिपक गया है तो इस्त्री को तेज गरम करें और एक भूरे पेपर के टुकड़े पर नमक छिड़क कर गरम इस्त्री इस पर चलाएं। इस्त्री बिल्कुल साफ हो जाएगी। सिंक की सफाई के लिए नींबू के अर्क और नमक को मिलाकर एक पेस्ट बनाएं और इससे अपने सिंक को चमकाएं। ये पेस्ट केमिकल क्लीनर से भी ज्यादा बेहतर काम करता है। एक बार लाजमी आजमाएं।